तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली bihar board ने जो है inter admission के लिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है और यहाँ पे आप किस प्रकार से मेरिट लिस्ट download कर सकते हैं तो आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको मैं दो तरीका बताने वाला हूँ मेरिट लिस्ट download करने का। अगर आपका फर्स्ट तरीका से download नहीं हो रहा है तो आपको सेकेंड तरीका से जरूर download हो जाने वाला है। तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, तभी जो है आपको समझ आया कि किस प्रकार से जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट download कर सकते हैं inter admission के लिए। तो दोस्तों आपके लिए जो है यहाँ पे fine life job dot com पे यहाँ पे मैंने आपके लिए एक पोस्ट लिख दिया गया है, जहाँ पे आपको बताया गया कि inter admission में जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी हुआ है तो उसको किस प्रकार से download कर सकते हैं और यहाँ पे आपको मेरिट लिस्ट का नोटिफिकेशन भी दे दिया गया है। तो आपको यहाँ पे मेरिट लिस्ट download करने के लिए आपको नीचे आ जाना है। नीचे आ जाने के बाद आपको इंपॉर्टेंट लिंक में आपको यहाँ पे सबसे पहले मेरिट लिस्ट, उसके बाद यहाँ पे आपको download करने का भी लिंक दे दिया है। अगर आपको यहाँ पे मेरिट लिस्ट का जो नोटिस है वो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करके पढ़ सकते हैं, नहीं तो आपको download करने के लिए जो है सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे अपना रेफरेंस नंबर, बारकोड नंबर जो होता है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा डाल के प्रिंट पे क्लिक कर देना है। चलिए हम लोग यहाँ पे अपना सारा डिटेल डाल देते हैं। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप स्टूडेंट का डिटेल जो है खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको स्टूडेंट नेम, उनका फादर्स नेम आपको यहाँ पे दिखाएगा। उसके बाद जो है आपको किस कॉलेज में आपका अलॉटमेंट हुआ है वो आपको यहाँ पे बताया कि आपका किस कॉलेज में जो है नाम आया हुआ है। उसके बाद किस सेमेस्टर में आपका आया हुआ है वो भी आपको यहाँ पे बताया जाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको download पे क्लिक करके इसका यहाँ पे download कर लेना है और इसका प्रिंट करके रख लेना है। तो इसी प्रिंट में जो है आपको बताया गया है कि कब आपका जो है एडमिशन होने वाला है, आपको यहाँ पे इस प्रिंट में बताया गया है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्यारह आठ से यहाँ पे अठारह आठ तक जो है यहाँ पे एडमिशन होने वाला है। तो आपको ये फोटो कॉपी लेकर के अपने कॉलेज में चल जाना है और ये आप वहाँ पे दे करके एडमिशन ले सकते हैं ग्यारह आठ से अठारह आठ तक। उसके बाद आपको मैं दूसरा तरीका बताता हूँ कि किस प्रकार से आप दूसरे तरीके से जो है download कर सकते हैं। दूसरे तरीके से download करने के लिए जो है आपको यहाँ पे फिर से हमारे वेबसाइट पे ही आ जाना है और यहाँ पे आपको नीचे ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाने के बाद यहाँ पे आपको स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे जैसे ही आप क्लिक कर दीजिएगा तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड और कैप्चर डाल करके लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन कर लीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। तो उसके बाद जो है आपको यहाँ पे download का ऑप्शन दिखेगा, तो आप जैसे ही इस पे क्लिक कीजिएगा तो फिर आपका यहाँ पे आ जाएगा। अगर आप में download का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आपका जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया हुआ है। आपको दोनों तरीका में किसी एक तरीका से जो है जरूर download हो जाएगा अगर आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया होगा तो। कुछ इसी प्रकार से जो है हम लोग download कर सकते हैं अपना first merit list inter admission के लिए। आपको जो मैंने पूरा प्रक्रिया बता दिया और ये वेबसाइट पे भी आपको पूरा तरीका जो है बताया गया कि किस प्रकार से आप download कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये मैं वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।